Namskar dosto, मैं हैदर मोहम्मद टेक्निकल जन channel में आपका स्वागत करता हूं। आज का वीडियो बहुत झकास होने वाला है। वीडियो को स्किप करके मत देखिएगा, वीडियो को पूरा देखिए और अगर channel को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो channel को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को ऑन कर दीजिए, जिससे हमारी लेटेस्ट वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। जब हम कोई मोबाइल कभी बाय करने जाते हैं तो हमारे मन में ये जानने की इच्छा होती है कि 15000 के रेंज में हम कौन से mobile phone बाय करें जिससे हमें अच्छा डिस्प्ले, अच्छे बैटरी और अच्छा प्रोसेसर मिल सके। बहुत सारे लोगों के मन में एक ख्वाहिश रहती है कि हम 15000 के रेंज में कौन से mobile phone बाय करें और बहुत से लोगों के मन में ये भी रहता है कि 15000 में कौन से सबसे अच्छा मोबाइल फ़ोन हमको मिल सकता है। चलिए मैं आज आप लोगों को 15000 से कम के प्राइस में आपको बताऊंगा सबसे अच्छा smartphone कौन-कौन से होते हैं। चलिए वीडियो शुरू करते हैं। पहले नंबर पे हमने रखा है Motorola Moto G forty Fusion four G. इसमें six point seven eight inch की full H D I P S display दिया गया है जो एक पंच होल के साथ आता है। इसमें एच डी आर टेन का भी सपोर्ट दिया गया है। अब बात करते हैं इसके कैमरे की। इसमें 64 मेगापिक्सल का प्राइमरी कैमरा, 8 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड और 2 मेगापिक्सल का माइक्रो कैमरा दिया गया है। इसमें 4K full H D video recording का भी सपोर्ट दिया गया है। फ्रंट कैमरे की बात करें तो इसमें 16 मेगापिक्सल का कैमरा दिया गया है। इसमें हाइब्रिड सिम स्लॉट दिया गया है, यानी कि एक सिम एक मेमोरी कार्ड लगा सकते हैं या तो दो सिम एक साथ यूज कर सकते हैं। अब बात करते हैं इसके प्रोसेसर की। इसकी प्रोसेसर में Qualcomm Snapdragon seven thirty two G processor दिया गया है जो एक पावरफुल प्रोसेसर है। यह एंड्रॉयड 11 पर रन करता है। इसमें छः हज़ार एम एच की बैटरी दी गई है जो एक टर्बो चार्जिंग का भी सपोर्ट करता है। अब इसके प्राइस की बात करते हैं तो इसकी price four G B RAM और sixty four G B internal memory के साथ चौदह हज़ार पाँच सौ निन्यानवे रुपये का आता है। दूसरे नंबर पे हमने रखा है Motorola Moto G thirty one four G, जो कि अभी रिसेंटली लॉन्च हुआ था। इसमें six point four seven inch की full H D AMOLED display दिया गया है जो एक पंच होल के साथ आता है। इसकी डिस्प्ले बहुत ही बेहतरीन होने वाली है क्योंकि इसमें एमोलेड डिस्प्ले दिया गया है। कि इसमें ट्रिपल कैमरा सेटअप दिया गया है जो 50 मेगापिक्सल का प्राइमरी कैमरा, 8 मेगापिक्सल का डेप्थ और 2 मेगापिक्सल का माइक्रो कैमरा दिया गया है। यह full H D video recording का भी सपोर्ट करता है। फ्रंट कैमरे की बात करते हैं तो इसमें थर्टीन मेगापिक्सल का पंच होल के साथ कैमरा दिया गया है। यह हाइब्रिड सिम स्लॉट सपोर्ट करता है, यानी कि एक सिम एक मेमोरी कार्ड या दो सिम एक साथ यूज कर सकते हैं। अब प्रोसेसर की बात करें तो इसमें MediaTek Helio G eighty five processor दिया गया है, जो एक पावरफुल प्रोसेसर है, जो इसमें अच्छा खासा गेमिंग भी कर सकते हैं। यह एंड्रॉयड अलेवन पर रन करता है। इसमें पाँच हज़ार एम एच की बैटरी दी गई है, जो ट्वेंटी वाट फास्ट चार्जिंग का भी सपोर्ट दिया गया है। अब इसकी प्राइस की बात करें तो इसमें फोर जी बी रैम और sixty four G B internal memory के साथ बारह हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये का और सिक्स जी बी रैम और one twenty eight G B internal memory के साथ चौदह हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये का आता है। तीसरे नंबर पे आता है Samsung M thirty two four G. इसमें सिक्स पॉइंट फोर इंच की full H D plus super AMOLED display दिया गया है, जो एक वाटर ड्रॉप नॉच के साथ आता है। अब इसकी कैमरे की बात करें तो इसमें क्वाड कैमरा सेटअप दिया गया है, जो 64 मेगापिक्सल का प्राइमरी कैमरा, 8 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड, 2 मेगापिक्सल का माइक्रो और 2 मेगापिक्सल का डेप्थ दिया गया है। अब इसके फ्रंट कैमरे की बात करें तो इसमें 20 मेगापिक्सल का कैमरा दिया गया है। फ्रंट और बैक कैमरे से फुल एचडी वीडियो रिकॉर्ड कर सकते हैं। अब इसके प्रोसेसर की बात करें तो इसमें MediaTek Helio G eighty processor दिया गया है, जो एक पावरफुल प्रोसेसर है, जो इसमें गेमिंग ठीक ठाक से हो जाएगी। अब एंड्रॉयड की बात करें तो इसमें एंड्रॉयड अलेवन पर रन करता है। इसमें ट्रिपल सिम स्लॉट दिया गया है, यानी कि दो सिम और एक मेमोरी कार्ड एक साथ यूज कर सकते हैं। बैटरी की बात करें तो इसमें छः हज़ार एम एच की बैटरी पंद्रह वाट फास्ट चार्जिंग के साथ दिया गया है। प्राइस की बात करें तो ये फोर जी बी रैम और sixty four G B internal memory के साथ चौदह हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये का है। चौथे नंबर पे आता है रियलमी एट फोर जी। इसमें सिक्स पॉइंट फोर इंच की full H D super AMOLED display दिया गया, जो एक पंच होल के साथ आता है। अब इसके कैमरे की बात करें तो इसमें क्वाड कैमरा सेटअप दिया गया है, जो 64 मेगापिक्सल का प्राइमरी कैमरा, 8 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड, 2 मेगापिक्सल का माइक्रो और 2 मेगापिक्सल का मोनो कैमरा दिया गया है। अब इसके फ्रंट कैमरे की बात करें तो इसमें पंच होल के साथ 16 मेगापिक्सल का कैमरा दिया गया है। इसके फ्रंट कैमरे से फुल एचडी और बैक कैमरे से 4K full HD video recording कर सकते हैं। इसके प्रोसेसर की बात करें तो इसमें MediaTek Helio G ninety five processor दिया गया है, जो एक बहुत पावरफुल प्रोसेसर है।
यह एंड्रॉयड अलेवन पर रन करता है। इसमें ट्रिपल सिम स्लॉट दिया गया है, यानी कि एक मेमोरी कार्ड और दो सिम एक साथ यूज कर सकते हैं। बैटरी की बात करें तो इसमें पाँच हज़ार एम एच की बैटरी तीस वाट फास्ट चार्जिंग के साथ आता है। अब इसके प्राइस की बात करें तो यह फोर जी बी रैम और one twenty eight G B internal memory के साथ चौदह हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये का है। पाँचवें नंबर पे है Xiaomi Redmi Note ten S four G. इसमें six point four three inch की full H D super AMOLED display दिया गया है, जो एक पंच होल के साथ आता है। अब इसके कैमरे की बात करें तो इसमें क्वाड कैमरा सेटअप दिया गया है, जो 64 मेगापिक्सल का प्राइमरी कैमरा, 8 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड और 2 मेगापिक्सल का माइक्रो और 2 मेगापिक्सल का डेप्थ कैमरा दिया गया है। अब इसके फ्रंट कैमरे की बात करें तो इसमें 13 मेगापिक्सल का फ्रंट कैमरा दिया गया है। इसके फ्रंट कैमरे से फुल एचडी वीडियो रिकॉर्डिंग और बैक से 4K वीडियो रिकॉर्डिंग कर सकते हैं। इसके प्रोसेसर की बात करें तो इसमें MediaTek Helio G ninety five processor दिया गया है, जो एक बहुत पावरफुल प्रोसेसर दिया गया है, जो इसमें बहुत अच्छा खासा गेमिंग कर सकते हैं। इसके एंड्रॉयड की बात करें तो यह एंड्रॉयड अलेवन पर रन करता है। इसमें ट्रिपल सिम स्लॉट दिया गया है, यानी कि दो सिम एक मेमोरी कार्ड एक साथ यूज़ कर सकते हैं। इसकी बैटरी की बात करें तो इसमें पाँच हज़ार एम एच की बैटरी दी गई है, जो thirty three watt fast charging का सपोर्ट भी दिया गया है। इसकी प्राइस की बात करें तो इसमें सिक्स जी बी रैम और one twenty eight G B internal memory के साथ यह चौदह हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये का है। छठे नंबर पे है Samsung M twenty one twenty one edition. इसमें सिक्स पॉइंट फोर इंच की full H D super AMOLED display दिया गया है, जो एक वाटर ड्रॉप नॉच के साथ आता है। अब इसके कैमरे की बात करें तो इसमें ट्रिपल कैमरा सेटअप दिया गया है, जिसमें 48 मेगापिक्सल का प्राइमरी कैमरा, 8 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड कैमरा और 5 मेगापिक्सल का डेप्थ कैमरा दिया गया है। इसके फ्रंट कैमरे की बात करें तो इसमें 20 मेगापिक्सल का फ्रंट कैमरा दिया गया है। फ्रंट कैमरे से फुल एचडी वीडियो रिकॉर्डिंग और बैक कैमरे से 4K full HD video recording कर सकते हैं। इसके प्रोसेसर की बात करें तो इसमें Exynos nine six one one processor दिया गया है। यह एंड्रॉयड अलेवन पर रन करता है। इसमें ट्रिपल सिम स्लॉट दिया गया है, यानी कि दो सिम एक मेमोरी कार्ड एक साथ यूज कर सकते हैं। अब इसकी बैटरी की बात करें तो इसमें छः हज़ार एम एच की बैटरी दी गई है और इसकी प्राइस की बात करें तो फोर जी बी रैम और sixty four G B internal memory के साथ यह बारह हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये का है।
सातवें नंबर पे हमने रखा है रियलमी एट आई को। इसमें 6.6 इंच की full H D I P S display दिया गया है, जो एक पंच होल के साथ आता है। अब इसके कैमरे की बात करें तो इसमें ट्रिपल कैमरा सेटअप दिया गया है, जो 50 मेगापिक्सल का प्राइमरी कैमरा, 2 मेगापिक्सल का माइक्रो और 2 मेगापिक्सल का पोर्ट्रेट कैमरा दिया गया है। इसके फ्रंट कैमरे की बात करें तो इसमें 16 मेगापिक्सल का कैमरा पंच होल के साथ दिया गया है। फ्रंट और बैक कैमरे से फुल एचडी वीडियो रिकॉर्डिंग कर सकते हैं। अब इसके प्रोसेसर की बात करें तो इसमें MediaTek Helio G ninety six processor दिया गया है, जो एक बहुत पावरफुल प्रोसेसर है। MediaTek Helio G ninety five का सक्सेसर है। यह एंड्रॉयड अलेवन पर रन करता है। इसमें ट्रिपल सिम स्लॉट दिया गया है, यानी कि दो सिम एक मेमोरी कार्ड एक साथ यूज कर सकते हैं। अब इसकी बैटरी की बात करें तो इसमें 5000 हज़ार एम एच की बैटरी दिया गया है, जो एक 18 वाट फास्ट चार्जिंग सपोर्ट करता है। इसकी प्राइस की बात करें तो इसमें फोर जी बी रैम और sixty four G B internal memory के साथ यह तेरह हज़ार सात सौ निन्यानवे रुपये का है। अभी हमने कुछ चुने हुए मोबाइलों के बारे में आप लोगों को बताया, जो पंद्रह हज़ार के रेंज में बहुत ही Best mobile phone माने जाते हैं। इन मोबाइलों में जो डिस्प्ले यूज़ हुआ है वो बहुत अच्छे क्वालिटी का डिस्प्ले यूज़ किया गया है, जिसमें आप कोई वीडियो कुछ देर तक देखते हैं तो कोई प्रॉब्लम आपको महसूस नहीं होगी। और जो इसमें प्रोसेसर यूज हुआ है वो बहुत अच्छा प्रोसेसर यूज हुआ है। जैसे आप कोई गेमिंग खेलते हैं तो कोई लैग, कोई दिक्कत प्रॉब्लम नहीं होगा, जो कि बहुत अच्छा प्रोसेसर भी यूज हुआ है। आशा करता हूँ यह वीडियो आप लोगों को पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया हो तो चैनल को सब्सक्राइब, लाइक, शेयर ज़रूर करिएगा।